तो राम राम सभी भाईयों को मैं हूँ आपका दोस्त उशार बबर स्वागत करता हम आप सब कमेरे को नए वीडियो में दोस्तो टोयटा अपनी नई इनोवा भारत में लाँच करने वाला है यह वही गाड़ी है दोस्तो जो की M.U.V में सबसे टॉप सेलिंग एसुवी भारत में रह चुकी है जो की टोयटा इनोवा होने वाली है दोस्तो टोयटा मोटर्स अपनी इनोवा को एक नए अफ्तार में 2021 में भारत में लाँच करेगा जिसमें आपको नए फीचर्स, नए इंटीरियर, नए एकस्टीरियर और साथ साथ नए एंजिन के ऑप्शन भी मिलने वाले हैं बात करिए अगर हम नए टोयटा इनोवा के एकस्टीर की तो इसमें आपको टोयटा की बैजिंग के साथ नए फ्रेंट ग्रिल, नए प्रजेक्टर हेडलैम्स विद दे रेल्स, फोग लैम्स विद प्रोजेक्टर, फ्रंट एं दियर स्किफ प्लेट्स, वार वेम विट्र इंडिगेटर, आर्एटीन और आर सेवन इंच के स्टीलियम उर अलावील्स, रियर एलीडे टेल परने बडुची आपको इन्चेश करते हैं तो इसके वैसे आपको देन रिल्ष से ज्बाहँ दिया गया है अगर इसके एंजन की तो इसके आपको टू पॉइन्ट फॉर लीटर का डिजल इंजन मिलेगा जो की 147 भी-ऐच-की आसपाउस पावर और 343 एनम का टॉर्क पोड्यूस करेगा दूसरे इंजन के अप्शनमें इसमें आपको 2.8 लीटर का डिजल इंजन मिलेगा जो की 174 भी-ऐच-की आसपास पावर और 420 NM का टॉर्क प्रोड्यूस करेगा यह दोनों इंजन आपको 6-speed की manual और 6-speed की automatic gearbox के साथ मिलने वाले हैं मैं आपको बता दूं 2021 में आने वाली टोयटा इनोवा टोयटा की हैलेंडर पर बेश जोगी यान की इस गाड़ी का डिजाइन टोयटा की हैलेंडर से मिलता जुलता बनाया जाएगा दोस्तो बात करें अगर हम 2021 इन्टियर की तो इसमें आपको एक नए डिजाइन का dashboard मिलने मिलने वाला है इसमें आपको डूल टोन कदर का ब्लैक और बेज कदर का dashboard मिलेगा जो की soft touch और लेदर फिनिशिंग के साथ आने वाला है दोस्तो साथ जाथ इसमें आपको टोयटा की बेजिंग के साथ मल्टी फंक्शनल स्टेरिंग वील मिलेगा जो की टिल्टेंट टेलिस कोपी होगा इसमें आपको 10.25 इंचिस का touch screen सिस्टम मिलेगा जो कि Android अपल कार प्ले इन बिल्ट नविगेशन ओक्स एफम जैसे फीचर को सपोर्ट करेगा इसमें आपको फुली डिजीटल इंस्टूमेंटर क्लस्टर मिलने वाला है जो कि स्पीड़ोमेटर के साथ साथ सा बाकि अगर हम इसके इंटियर की स्पेस की बात करें तो यह गाड़ी आपको 6-seater और 7-seater दोने की option मिलने वाली है यानिकि इस गाड़ी में आपको Captain Seats का भी option मिलेगा जो कि Innova की खासियत रह चुकी है दोस्तो साथ साथ इसमें दोस्तों आपको इंटियर की स्पेस पुरा आपको देखने को मिलने वाले है दोस्तों अगर हम सेफ्टी की बात करें तो टोटा इंटियर में आपको हाई स्टेंशील बॉडी ओल एट एर बैक्स रिवर्स पार्किंग सेंसर्स विद कैमरा हील फोल एसिस्ट हील डिकलाइन एसिस्ट एलेक्ट्रोनिक स्टेबिलिटी स्मार्ट एक्टिविटी क्रूज कंट्रोल एलेक्ट्रोनिक ब्रेक सिस्टम टैर क्रेशन मौन्टिंग सिस्टम आइसोफिक्स चैल्ट सीट स्पीड अलर्ट सिस्टम स्पीड सेंसिंग और डॉल लोग जैसे शांदर सेफ्टी की फिचर आने वाली टोयटा नोवा के इंट तो आप हमें कमेंट करके बताएं आपको 2021 में आने वाली टोयटा नोवा कैसी लगी और क्या लगता है लोग को यह वाली नोवा पुरानी नोवा से ज्यादा लोग को पसंद आएगी या नहीं पसंद आएगी अभी कमेंट करके जुरू बताना और आपको एकाड़ी कैसी लगी यह भी कमेंटर के जुरू बताना दोस्तों अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना शेयर करना ताकि ज्यादे ज्यादा लोग को पता चले 2021 के बारे में नहीं हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो सब्सक्राइब के साथ सब बैल आकन भी दवा दो उस